आमनी महा भागवतो राजन पेतरम परियतो शयत। माया विविदिशन क्या सुनना चाहता था वो। माया को जानने की इच्छा से वो सुनना चाहता था। किसके माया को विष्णु हो। माये शस्य, माया काईश, जो विष्णु है, उनकी माया को जानने की श्या से, उस पिता बुदा ब्रह्माजिगा सेवाजी करती हुए, सुन्ने किछ्छा कर रहाता, महा भागवत नारदो, हे राजन, पितरम परिदोश्यत, पिता उस ब्रह्माजिगा प्रसंद कर दाना, तुष्टम निशाम्य पितरम लोकानम प्रपिताम हम देवर्शी परिपप्रिच्छ भवान्यन मा अनुप्रिच्छती पितरम तुष्टम लोका नाम प्रपिताम हम पितरम पितुष्टम निशाम्या समस्त लोकों का जो प्रपिताम प्रह्मा जी जो उनका खुद का पिताबी है उनका प्रसंद होता हुआ देख करके देवर्शी नारग ने इनी प्रष्टों को पूछा था जिन प्रश्णों को तुमने पूछा है। तिकर समझ जोड़ दिया। कहते हैं, भवान यन मा अनुपरिचे थी, माम्रद अनुपरिचे थी। आपने जो जो प्रश्ण मेरे से पूछा था, उसी को देवर शी परिप्रक्चा। अब मैं कुछ रही को कहने कर दो शुक्देव का रहे हैं, तो मारे प्रश्ण जाओं मैं कुछ नहीं दे रहा। जो प्रह्मा जी ने जवाब दिया है, वही हम तुमको सुना देंगे बस। मैंने जानता कुछ भी इन प्रश्णों का जवाब है, तो निरहंकार की बाद है। एक पिपलाचीनी भी कहना है, मैं जानता हूं तो कहूंगा नहीं तो नहीं भाया। साल पर रगड़ो तुम पहने, फिर देखी जाएगे। उसी प्रकार यहां पर करें यह, मैं क्या बताऊं ओ जो तुमने पूछाता ना, ऐसी प्रश्ण यही का यही प्रश्णों भी था। फर्गड़ीनी प्रश्णों में। शब्दों में अंतर हो सकता है, प्रश्ण का भाव ही है। ऐसरे जो ब्रह्माजी ने जवादिया, तस्माइदं भागवतं, पुराणं दश लक्षणं, प्रोक्तं भगवता प्राह, प्रीत, पुत्त, य भूत, गृतु गृत। भूतों के निर्मात हो ब्रह्माजी। उस नारजी के लिए इस भागवत प्राण जो दस लक्षण वाला है, दस लक्षण वाला इस भागवत प्राण को उनने कतन किया था। पुक्तम भगवता, प्राह पृता पुत्राय, प्रसन्यों करके पुत्र के लिए भूतों का निर्माता उसने जो है कथन किया। भगवता पुक्तम एव प्राह। अब नारद प्राहमुनये सरस्वत्यास्तटे इंडिपा ध्यायते ब्रह्मा परम्हम व्यासायामित ते जसे। करते हैं को गुरु परमपरा को याद इला रहे हैं कि सुना भगवान ने पहले जो भगवान के द्वारा कहा हुआ था, चस्ट्रो की भावत उसी का विस्तार करके दस लक्षन वाला पृत्रत भावत को प्रमा जी ने नारद जी को सुनाया था और नारजी ने वियास को सुनाया, दस अध्यास नहीं, दस लक्षन बताएंगे, अग्ला अध्याम राद को पताएंगे दस लक्षन क्या है्, अलालक उस्कंद है गहारे, तो गवर बताते हैं, सकंद भेती हैं अक्ति लक्षन के लिए तौ कहुते। नारची ने कहा गा नारची ने व्यासाय अमित तेज से परमंब्रम ध्यायते सरस्वलस्याते प्राह ये परिश्दा नारची ने उस अमित तेज वाला जिसकी तेज कोई नात तोल नहीं दिवी तेज संबन उसे व्यास जब परब्रम परमात्म के ध्यान करते वह रहते थे उनके लिए महामुनी ने उस मुनी के लिए नारची ने सरसुती नदी के दट पर कहा था यद तांत या प्रिश्ट वाई राजा पुरुषा अधिदम यता सित्त द भाख्या से प्रस्टान अन्या शकृत्स नचः गहते हैं कि देखो भागत व्याख्यान के द्वारा तुमारे द्वारा प्रक्की के प्रस्टन का उत्तर मैं कहूंगा यह कुंने पुरुषा वयों के दारा जो भynूदएलों को व्यापते हैं यह केसा हो गया वो सारे चीज़े हम तुमको बताएंगे के इसे जवाब तुमको दूगा वायराजात पुरुषा ओधं विश्वम कल्प कदम आसित उस वहराज पुरुष के द्वारा अविश्व कैसी हो गया इत्यारी जो तुम्हारे द्वारा पूछा किया पुरुष्ट है उनको ये था वक्त इन दस अलक्षन वारा भागवत की व्याख्या के द्वारा तुमको गसन कर दूँगा ये गदिया ये जोता हम त्वया पृष्टो वहराजाद पुरुषाद इदम ये था आसित मने कथम आसिते पूछा था वो किस प्रकार ये हुआ है ता तो पपाग्यासी अन्यास्य प्रष्टन कृस्टन से और अन्यवी तुमारे जितनी प्रष्टन वो भी सब में कहूंगा ये नहीं समझना क्यों सृष्टी के बारे में काकर्चुप हो जाओंगा अन्यवी तुमारे जो प्रष्ट दाना सब खुच बात होंगा वो दस लक्षन काउं थे वो ही पता है श्रीश को हुआ अच्छा अगले अध्याए जो नव अध्याए इस तरह से पूरा हो गया नव अध्याए तत्तुवां का सार बता गया आप तत्त्त की विस्तार करें श्रावण की यो कि था परस्टा जिग्यासा देय हुई श्रावण साफ़ साह होनेलगता है तो जिग्या सुत्पन हुआ, प्रश्टों की छड़ी बढ़ गई, अब फिर उसके लिए तत्वसार बता दिया, वास्तविधा क्या चीज़ है, निचोड़ बता दिया, चतश्रो के भागवत बोल दिया, और ये भी कह दिया, वो चतश्रो के भागवत ही, दसलक्षन अब उसी तत्व के विस्तार करेंगे, जब तत्वसार था, तत्व के विस्तार करेंगे, ताकि स्वम्यक मनन हो जाएगे, इसे तश्रवन का परिपक्वता हो गई, तत्वसार से, तत्व विज्ञान से, सामाने विज्ञान से, वो श्रवन परिपक्वता करा था, अब मनन ह के लिए उसे तत्त का विस्तार विज्ञान होना जरूगी है। विशेश विज्ञान के विना मन समयखने को सबता है। उत्तमाधिकारी के लिए यह अंत्यमध्याई है। यह मनन कर लेगा पसो होगा उसका काम नहीं ज्यासन स्वता हो जाए। उसके लाव कुछ विधी करने की जरूथनी। श्रवन और मनन। श्रवन के सबतांगों का आपने श्रवन के अतेले, शाहत अध्यायों में। आटवे अध्यायों में श्रवन का परोक्ष ज्ञान के कारण से ज्ञासाय हुई। उन्च ज्ञान से अपरोक्ष के सामन ज्ञान आनभूती हुआ उसको तक तुसार हुआ। और आप उसी अपरोक्ष के विशेश विज्ञान आनभूती के लिए तक तक विस्तार करने वाला गिज्ञान सगुन ब्रहम ज्ञान प्रदान कर रही। वही करें पहले दस लक्षन कोने संक्षिवा बताएंगे उसके वाद उसका विस्तार करते जाएं। श्रिश गुवाच अत्रसर्गो विसर्गश्च स्थानम ओशनम उत यह मनवंदरेशानु कथा निरोदो मुक्तिराश्च यह। के दस लक्षने। पहला सर्ग, दूसरा विसर्ग, तीसरा स्थान, चौथा ओशनम, पांचमा उति, छटा मनमंतर, सात्वा इशानु कथा, नवमा निरोद, नहीं आठवा निरोद, नवमा मुक्ति, और दस्वा लक्षन आश्रे। कथे नो लक्षन किस दिये हैं? दशमस्य विशुद्ध्यर्थम, नवनामिय लक्षनम, वर्नयंती महात्नाह, शुर्ते नार्ते न चांजसां। काते हैं कि देखो, जो दशमतत्त्व है ना इसमें, दस्वा लक्षन कोने, आश्रे, मने हो शुद्ध ब्रह्म। ब्रह्म के ओपर आवरन हो गया, मया से, खेप हो गया, मल हो गया, यह सब की जो खिचरी जो हो रक्षा है, इसका विशुद्धी करने के लिए ही उन्नो लक्षन किछने ब्रह्ण। इस भागवत में, जो प्रतम नो लक्षने, वो दस्वा का विशुद्ध्यर्थ है, विशुद्ध्यर्थ का अश्रे मतलब क्या? विशुद्ध्यर्थम का विएर्थ क्या होगा? क्या ब्रह्म को शुद्करोगे? ब्रह्म का तत्व ज्ञान के लिए ही तत्व ज्यान केल्वन이綵पन जो करते हैते हैं अच्छा, बरन यंदे महात्मान हओ इस नो लक्षनों को महात्मा लोग बरना कियां करते है स्थुतिया जिस्ताने स्वण जसा शुरूत्याएवा शुरूत्याएवा स्थुतिया जिस्तानों में ही जाकर का बड़ानायस तो निर्ग को निराकार तकत्तो को कातन करते जाएंगे झाताओं के मादियम से, स्थूतियों के मादियम से पता ही नहीं चलेगा हैं कि भाई ब्ह़त कर आजा जा रहा है आज समझें कि इस स्थूति अच्छा हो रहा है만, इतना कुंडल पैना, आज पैना है अरे कुंदल पुंदल हाई नहीं वहां कुछ उसका आरती नहीं समझे तो बाहर से तो लगता गया है तो स्थूल रूप दिया जा रहा है स्थूल का वड़न हो रहा है इन रहसे को जाओगे दौह लगजी आरती इसने वहास्त में नौ लक्षनों के द्वारा उसी ब्रह्म तक्त्व का विज्ञान करा जा रहा है तो तक्त्व ज्ञान के लिए ही दस लक्षनों को दन नौ लक्षनों को जो महात्मों के द्वारा शुरतेन अर्थेन चा अंजसा अंजसा मने आनाया सही शुरत है न एक तो स्टुट्यारी के द्वारा और आरते न कमदलब ताथपरी वृत्या तक तद हाख्यानों में जो ताथपरी है उस ताथपरी की वृत्य के द्वारा खतन के ग्रान के द्वारा भी आपको बर्माभबोत हो जाता है अच्छा ठीक अब गते संक्षे में इनका लक्षन तो बतादो क्या ये प्रत्य को सर्ग विसर्ग क्या चीजें है ये संक्षे मता जीजें बादमिस्तार में हर्सकंद में जो भोग अपकड़ेंगे उस चीज को फिर निदिगी कथा सुनते चले जाएंगे हम इसे पथा पहचान किया है सर्ग किसे कहेंगे हम तब कहते हैं भूतमातिंद्रियाम जन्म सर्ग उदारत हा ब्रह्मनो गुण वैशम्याद विसर्ग पवर्शस्मरत हा सिदिर्वै कुंट विजप पोशनंत दनुग्रह मन्मंत्रानि सद्धर्म उतयक्र वासना अवतारान चेवितं हरेश्चास्यान वर्तिनाम पुम्सामिशकता प्रोक्ता नानाख्यानो पवरुधता निरोद्वस्यान वशयनम आत्पन साशक्ति भी मुक्तिरिक्ता निधारूपम सुरूपे नव्यवसिति ही आभास अश्च निरोद्ष्च एतश्च ज्यवसियते साश्रे परंब्रम परमात्मायति शक्द्यते दसवं का सुरूप कथन कर दिया सर्ग्या है इन पंच महबुतों की इनके तन मात्राएं ये इंद्रिया, मन, बुद्धी इन सब का जर्म होने का नाम ही सुम्ष्टी है सर्ग्यान। बुता, मात्रा, निर्य, ध्या, ध्या, इनका उत्पत्ति कहीं बुद्धी अर्थाजय शंशलेशा अर्थाद्वा आवदेर जातो रिदम रूपम। इसरे कहते हैं कि देखो इन सारे शब्दों सबको लेना पड़ेगा। भूत बने आकाशादी। मात्रा हैं उनकी शब्दा इतना मात्रा हैं। देखो से महत वर्हंगार और इनके कालनग में। यह सौशक वह हैं। गुडवशम्याद। गुण की विष्वरताह से हो गया। परणाम से हो गया। कैसे हो गया? ब्र्यममणःा, ब्रह्म से हो गया। उदिसी को सर्ग करके कहते हैं। विसर्ग पुरुषस्मृत हो। इसी प्रकार से उसी पुरुषगा स्वस्वरूप में जो लीन हो जाना है। पुरुषो वैराजा, तपकृत पुरुषा, चराचर सर्गो विसर्ग इत्यर्दा हो। उनी चराचर सरगों को अपने उम दरी लीन कर देना कना विसरजन करडाने कना मही परड़ा है स्रिष्टिया लाइ स्थितिर वैकुंट विजया पोशन तदनुग्रह स्थिति क्या चीज है? पोशन के तदनुग्रह अपने भक्तों में ज्यान का स्वरुप का अनुग्रह करने का नाम पोशन है और मनवंद्रानी उन अनुग्रह तदनुग्रह परवग्तों का जो मनवंद्राजी पती हैं उनके धर्म का कतन करना सद्धर्म जो है वही मनवंद्र है और वूती क्या है? कर्म वासना कर्म नाम वासना कर्मों का विस्तार वासना से वही नहीं समझना संस्कार विशेष वासना बने वही तंतुसंताने विष्थार्ण करना, उससे बनाये वही तंतु संथाने से वासना बना वाधातु से इसके तंतु संथाने से हो गयाँ वासना अथवा व५ ती शफ त्वद ग्यों ऐसे बना सकते ना, वयंते, कर्मा भी संतन्यंते थी उतए यह तर वे तुन समस्राथ लिए आपने, अथ वर्द्धी अर्थ वाला दाबस भी ले सकते, संशलेश अर्था द्वा, अथ अर्थ वाला भी ले सकते वाग्व आवा तेर दातों कर सुटूड़ा तो अवा दातों नेक रत माँ, और बुर्दृ लोग ढूट इन दो अवा दातों से बनालो रद को बनाए ऱेरो अब लिए कर्मेड ब्रिह जान दे तोर ये संस्टेशन से घ्या यह उती अधिव लाक्षा रहेल। आवतार अनुच्रित्तम् हरेह这样 अश्यन वर्तिनाम। और आवतार अनुच्रित्तम् हरेह यह जार अनुच्छत्त्त岐म। आवतार कि जार हैं। इसे हरी जो प्राइब प्रस्ट्तम् का रहेयों सिर्फान का होण लोगों.. पुम्साम इशकता प्रोकता, नाना अख्यानो पप्रंगता, ऐसे पुर्शों के जो नाना अख्यान से विस्तार जो कतने, इसी को ही इशकता करके का गया। इशकता का गया, जो यह स्वरूप है, आभा अजने, निरोध अश्यान शयनम, आत्मन सहशक्ति विह, निरोध क्या है? अस्यात्मन जीवश्या अरेर योगनित्राम अनु पस्चाद हरी की योगनित्राम में चले जाते हैं, जाते हैं, साथ-साथ इन जीवों का वेजो तो, सहई जब शहयन लया, यही क्या है, निरोध है निरोध और विसर्में थोड़ा फारागे, निरोध तो योग निद्रामे सिदा चला जा रहा है वह तो महाप्रलय हो गिए, बिख्रदया को सबने बिछिक मनेशाम्न सेस्थी होना उसके पृerk्ति हो जाना इसलिब प्रदया प्रकार गिना ताकृटिक प्रदया ने लेत, यो लिग्सी अनिर कालब वो निरोद है ओ मुक्ति क्या चीज है हिव आभास निरोध निरोध श्रेया निरोध मने प्रडवै यह सारी सर्यात भावती जिससे होता है उसको अध्यवस्यत pandemic उसी को प्रगाशन कर लेना सा परम ब्रम्भा सा परम ब्रम्भा परमात्मा आश्रे है थी शक्द दे उसी प्रब्रम परमात्मा को ही आश्रे शब से कहा गया है तो आश्रे का विज्ञान के लिए इन नव लक्षनों का ध्यन देगा योज्यातिको यम्बुरुष श्वासावेवाधिदैविकह। यहात्त्रो वैविक्षेद पुरुषव स्ववाधिदैविकह। वह आदी बहुती कोजाता है कैसा है वरणन करते जेको जोया पुरुष है जोया पुरुष हा आश्रय स्वरुप का अप्रोक्षान भव कि द्वारा स्पस्ट दर्शन की योगिवस्त्व अध्यात्मा दिया अश्रय भुटा शुद्व ब्रहम धत्वेर् दर्शन भविशय की था नहीं है अश्रय स्वरुप भुटा अध्यात्मा बवस्तु का दर्शनbesphones अनुमूदी भवश है इसनकी विन्ना उछे पखण नहीं सकते की विन्ना को कोई जानन पाता है है यह कारण आपके पास है? यह आप ज आनते हैं इसे क्या होगा, क्या नहीं होगा, क्या कार्यी है? कारण यह या कारण है यह भी नहीं जान सकें गे वस्तुक आपक पास रहते हो भी जो लोग प्रसित है, उनको छोड़ करके सामाने तहा, कोई चीज़ आपके पास है, मान लेजिए, लगिन उस वस्तु को अमुक का यह कारण है करके आप नहीं चान सकते हैं, जब तक उससे कोई कारी पैदा नहीं होता है, इसी प्रेकार हमारे हम ब्रहम सुरूब हैं, यह यह श्यास्तु के माद्यम से जान लिया, सुनकरके, डीजिए नहीं. बहुते होते हैं जब तक उससेसा सॉने नहीं, यह भीम ब्रहम हैं, भीम में लिए हुन करके. तब भी आप धेल की नहीं थे हैं? तब ही तो आप थे, तो पुरष तभ भी था, अब ही है, पहले था, और मालूम नहीं था, और क्या था, तिया था, तिहीं, अब यह मालूम हो गया, कि आम ब्रह्म सरा ज़व कारणी, यह निशे कैसा हो इस चीज़ के, शब्दों से जानने से नहीं काम सोथा, इसके लिए कार जब कारी को पकड़ूंगा अवसी कारी के माध्यम से हम लोग इसके अंदर उस कारण के माध्यम से अप्रसुरुप को अनभो कर सकते हैं। उसी के लिए त्रिविद विभाग को हमें ग्रहन करना ही पड़ेगा। तो कौन-कौन कद्या अधियात्विका, आधिदेविका और आधि भावति विभागों को गरन करना पड़ेगा। वही विभागों को दर्शाने के लिए आरंभुआ। पुरुष्ट्यों चक्षणादी करनों का भीमानी जो पुरुष्ट्य। वेस्टी में समस्थी उभयत। समस्थी में पहले हुआ, वही चक्षणादी बना कि वहां भी आधिदेवी के हाधि बहुत ही आधियात्मी जो भी श्रीविका तिनों रहेगा। तीनों के बिना संघात नहीं है। तीनों की बिना इसको संगात रही मानी जा सकती है इसरे गाते की देखो तीन काउन काउन है वो तो वही बता दे से जो जीवात्मा है वही आदी देविक है वही चक्षुरादियों का अधिस्ठाता है, और वही सुरियादी रूपे चक्षुरादियों का अधिस्ठाता है, और वही बुरोषव, पिर उसके बाद में क्या हो गया, आधि बहुत हो गया, वही अधियात्पे को शरीर को अभिमान करता हुआ, और चक्षुरादियों का और भूता एकषिके वे द्वार्ण बूतों से वे वे आदिम होते कि रहा है किसका ? किसको अमर्ध मां हत्म फार्य जगत नहीं है यह जगत महात्मा में नहीं है जगत अपा में? नहीं है, हहां जगत मैया में है यह पारमारतिक दिश्ठी कोन के खता है है यह निक, क्योग बांखरे है viola xe यह विचार होगा, जगत मैया में है बोल रहे हैं, इसली को Ö तो माया वास्ति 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 वास्त आप पूछोगे, तब कहेंगे पहारमार्दिक नहीं है, फिर क्या है वो? रज्योसरप बहले बात है, आएंगे मिथ्या है, मिथ्यास पर कहां दिखाई दे रही है, तब कहेंगे आतर दिखाई है, यह प्रक्रिया है, अध्यारोप अपबात दिखानी बड़ेगी न, पहले इसका उपदान कान अध्यार विचार करेंगे, जो जगत को उपदान कान काऊने है, माया, यह कहना ही पड़ेगा, यह प्रक्रिया मिथ्या बूत माया और मिथ्या उसका कारी बूत है इस जगत, इस मिथ्या है, सर्वता, तो फिर कैसे दिखाई दे रहा है, बिना अधिस्थान भी नहीं है, क्यों, क्यों के चीजी नहीं है, कोई चीज हो तो उसका दिखाई दे रहा है, इसलिए जब तक दिखाई दे रहा है, तब तक व्यभार के लिए कहना पड़ता, आपके ब्रांती दिखाई दे रहा है, फिर तो उसका दिखाई दे रहा है, फिर त फूर में वास्ता था नो अजिस्टान से ऐंने। कि अजिस्टान कईसे ओज्टान मी और सकता था słarak को अजिन जब निखाय दे रहा था में रिखाय था रज्ज को में दिखाइ दिया। श्वेडान रच्य का दिखाय दिया। यावद काल परिंथ प्रतीदी दिए नावद काल परिंथ उसमेन अधिभत आथिष्ञाणतु का आरोप है अधिष्ञान में यह वास्ता वैस्ता gesch। इस वेजान की परक्रिया घान रखनी है तो सब समाधान हो जाकता है इसे आप केया करें, वो पुरुशी आदियात्नी करें, आप बताओ, इसे इसे कह रहे हैं, जब प्रतीतिकाल में आत्मा का इन्वस्तों के साथ अभैमान हो रहा है, आत्मा ने चक्ष्व राजय को अभिमानी हो गया, कौने आत्मा आदियासिक्त, शुद्रीच्त, इसे आप पुरिषवादयों कि इव पादिन से आसे इव, पुरुषव जीवस्या उपादी पुरुषव से आसंग, जीवातौ थे, ईविस्ते जीव अवारी, चैत जीवातन की पादिन यसरे våतन की बाति सहेव आजिनेवी का चक्षुरा दिरिष्टाता सोर्यादी ही और तत्रा एकसुन्येव उभयो दिरूपो विच्छेदो और उसी पिल जब इन दोनों रूपों के विच्छेद करदो तब भावतिक बस्तो रह जाएगा यसमास सा आदी बहते का चक्षुर गोलका दि उपलक्षितो दृष्यो देहा पुरुषा ही दि चक्षुर आदी इन गोलकों से उपलक्षितो दमान समय इपिंड शरीर इसको भी क्या कह दिया पुरुषे ही दिया क्यों पुरुषका है इसले पुरुषे आशरे आशरे भाव का अभेद का अभेद से आप अपचारिक प्रेव होता है इसना कि सपष्ट कर दिया क्या पुरुषा से जीवसी उपादी रही तो गह दिया देहा पुरुषा से उपादी पुरुषा क्या शुद्वर्मा नहीं वा जीवसी उपादी वाइ पहस्ट कर दे रहे हैं, क्योंगे यह ब्रहनती नहीं को जाएगा. कहीं तो बोलते हो आत्मा रुचारा जगत होगा, कहीं कहते हो आत्मा कहीं उपादिया, कहीं कहते हो, आते हो कुछ मीझीग नहीं. वे यह केवल सब्ता क्या है? पारमार दिष्टिकोन से अलग बात्या, अलग दंशे शब्दावड़ी प्रेव होता है और व्यावर दिष्टिकोन से अलग बोलूंगा और प्रतिती प्राति भासक दिष्टिकोन से अलग बात्या शब्द बेद मात्रों जाता है इसी को दिखे एकमे कतरा फावे, यदानो पल भामहे, तृतयम तत्रयो वेद, स्वात्न स्वाश्रयाश्रयो ह। इनकी विरक्षन अदाभी है, यह तीन ऐसे चेडिया है, आध्यात में काजरीक और आधी बहुतिक एक जुसर को नहीं रहे नहीं है। एक दूसर नहीं काम के नहीं है, अमानी जे गोल है कि आधी बहुतिक हाई है, ठीक है, है। लिन इसमें आधी देवी को हटा दो, क्या हो, यह अंधा। और इसमें यह अंधात भी हट जाएगा, मैं अंधा हो बोलने वाले भी नहीं रह जाएगा। एक दूसरे के विना, यह कोई भी कारी करने में समर्द नहीं हो सकते है। एक दूसरे के साहता थी, एकम, एकतर, अभावे। यह अधा, जब ऐसा हो जाए, नोपल अभाम है। इनकी उबलब्दी नहीं हो सकती है। त्रतयन तक्त्रयोवेदा। इसमें त्रेनोंही मिल करते ही जो जानता है। वही जीवातनां वही पुरुषः। स्वास्रय आशर। स्वास्रय आशर्ततन से जानता से तृतयन नहीं वylोवेद्वय। इसा चिन्तन करताव जो जानेगा, साक्षित्ता या पश्यति। वेदा कमतल? साक्षि रूपेड इसको देखता है, स परमाध्वाएव, स आस्रे वाइव परस्पर अश्र तमस्तियम व Мосेशना, व कि परस्पर थे रौका तुसरे का आश्रे भास्रे मुष्यप हमा इन आ है, अंपरस्पर बन रहा हैं आश्रे जोु उनका भी आशर नहिंए और अश्रौ नहि को नहिं में? नहिं दौका हूं। पुरुश्वंदम विनिर्भिद्या यदासो विनिर्गद्अ आत्मन अयनमन विछन अपोवस्राग्षि चुचिह शुचिह तो क्या हुआ इस्रश्टी कैसे करता है इन चीजों का कहते हैं कि आध्यात्मा जिभाग कविस्तार सम्झाने की लिगा रहे हैं वो विभाग कैसे हुआ, प्रतिक का विभाग को पता है, एक एक कैसे हुआ है, पहला उसने क्या बनाया, प्रह्मा जी ने सब से पहले क्या बनाया, उने जल का निर्मान किया, इन आरायनी स्री नाम पढ़ा ने, अश्लोक भी देंगे निचे देखे आएगा, कहते कि अध्य आध्य assemble एध्या का जीदाहम तवया प्रस्ट आव गाझेल से कहा था, वईराच पुरश में वईराच पुरश वेराच पुरश प्किस प्रकार से वग्या उस्का जावामी कह रहे था पुरुष सया वैराजम आशुद ब्रह्मन जिवात विनिर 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 पुर्द ने ब्रह्मान के पृतक पृतक करणा आज देविक, आज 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 वेक, आज आज बात करती तीन भाग करती है हर चीज को तीन तीन भाग करती है कैसे? तो भी उताएंगे आयनमस्तान मन विच्च क्यों करना पड़ा? उसा इस सोचा मैं रहो तो कहा रहू हूं। सरक्री शुद्ध शुचिही पहला जो है स्वयम शुद्ध थे वो कौन? शुद्ध अवो जो ब्रह्मा जी शुद्धन तक्रणवाले अवी बगवान का जर्शन हुआ है भागवत ब्राथ कर चुके है शुचिह पहला है बोलेते प्रमाद रही तो अगर अनाला सुकर करणगा कहे थे वो ही काम करने के लिए यार हुए है अत्यम शुद्धन तक्रणवाले इसले शुचिही शुचिही जो दीरीकारां थे शुद्धा कौन? आपहा अस्रक्षित भी आस्रक्षी तुन्हों ने उत्पन करदियार शर्ष्टि करदी है। जल की स'reårtिक करें। जल गया है। जीवों का कर्म है। उनका नदर जग आएंक सारे जीवों का कर्म उनको दिखाए देने डिड़े है। यही ज़ है। और ओर इसे कर्मों में हम सोगी। करम का अदिन और करणवा और करोचान की बगदे से पलगे अश्रश्टी हो रहे हैं क expensive karma अदिन ओकर आप Carmen ajan करोचे कही बार होता है आप यह सोने शो LIVE नहींने पाद पढ़ने आये हो सोने आये हो हो गया ? नहीं पिर भी आँ सो जाते हैं क्यों? कहीं लोग सो जाते हैं किर आप सोनेहाएं नहीं तो कैसी नेदा घए? करमा अदीन होगी लोग, आप करमेंदा फूटे थे जहा दे यहां निए लोग देदा नेदा पूड़े तो यही ना पर यहां नेदा लोगी तो सोना ली करमा ली ने, कई बार सोना चाहते हो तो भी निल नहीं आते है, रात भर थटवर थटवर होते रखा है, क्यों? इसका अदर सब कुछ करमा आदिने, हमारा जजना, सोना, सप्र देखना, सारी चीज़ हमारे करमा आदिने करम पर जल का उने, शिष्टी करम उने उनके उद्भूत हो गया जब तक अविद्या में चिता हुआ था, वह अब उद्भूत हो गया अपने फल जन मललरुपी चक्र में डालने का फल देना आरम करवा है तास्वावाट्सित्स्वस्रष्टासो सहस्रपरिवर्चरान तेनन नारायनो नाम यदापक पुरुषोद्भवाहा करते आपसु वासम नारायन नाम निरुक्त्यय वस्पष्टे वस्टीय वस्टीय वस्ड भ honest क्या उसपक नाम नारायन इसले अमक जिस से क्या हमोड भी नारं है आप भी नारं हम की नारं हम MIल जब है करवर पर जल में वह है गरम हἝार जल है करवाट्पलग उस आयन में उस आश्रे में अनанд गाल से छल आए Train आप भी हो रहां भी, इसरे एक दूसरे को नमुस्कार है, नहीं? अर्थ को समझे विना बोलते रहें, आप समझ में आरे अर्थ क्या है? को ही का रहे हैं, कि देखो, जल में उनने तासू, स्वस्रिष्टासू, दूसरे से बनाया हो नहीं है वो, अपने ही बनाया हुआ है, स्वस्रिष्टासू, तासू, अपसू, आवादसित, उसके दर वास किया, कितरे समय, सहासरफ परिवसरा, यह एक हजार साल जो प्रणेकाल उपार कुरी हो है, इसी वच्छोस का नाम क्या पड़ा, तेन नारायनो नाम हुआ है, इसको श्लोक विष्ट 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 पुरान का, आपो नारायति प्रोक्ता, आपो वई नरसून वह, अयनंत स्थता पुर्वं, तेन नारायन स्मृता, गीताजी में भी आनदग प्रते हैं कि आपो नारा, नरेव माव, यहां भी कहरें देखो, यद यसमाद पुरुषो नरा, जिसले पुरुष क्या है, नरे, तसमाद उत्वो, उस पुरुष, रुपे नर, से उत्पन होने के का नाम, नारह, नरे, पुरुष, उस से उत्पन, कैसे उत्पन हो गया तेसे नारह, ता नारा देव आपो आयनमा सेधी नारायना वो नारा क्या है? वही जल है और जल है अयन जिसका उसको क्या कहेंगे? नारायन कहादी इसी जीवने जीव से उत्पनुवा करम रुपी जल और वो करम नहीं, सदार हने कहाद से जीव कही नारायना वही अंड़ कहादी आया पहले? बीश कहादी पहले? पेड़ कहादी इसने तो कहा है आजातवाद में ले जाना है ना आजातवाद क्यों ले जाएंगे वहाद सो कुछ भी नहीं सब लिला है रास लिला चल रही है इसे कौन पहले? जीव पहले की करम पहले? बीश पहले की प्रिक्ष पहले? बीजां कुरुन नहीं इसने उतने काए संसरह नात दर्व्यं करम पहले कारश ची सभावो जीव यहे वचन यदन रनम करहत संती न संती यतफ्या दर्व्यं करम पहले का लज़्श जा उपाजर कारण films चया देड़ चया चयगत क और शिरॉम करम का निमित निमित कारकामि काला है, 경娜 नमरन के सृष्टि सिधी बत्पत्ती सिधी Wayneー मरन रुभीकाल, मुक्स कि नमा रुभी काव समिष्टि जिवा हो, भोगता में अद्च करता मा भोगता में यह शारी। यह ओन उग्रहत ही जिस प्रमाद्त वग्रह से संति मैं अपने अपने कारी कर्णा में सक्षम हो रहे हैं. और जिसके उपेट्जा से ये सब है नहीं और तोर कारी कर्णा में सक्षम नहीं होते. कितने है वो ऐसे कौने वो कितना है क्या है? मैं वदध्विधि प्रण्भौ वेगर एको नानात्त मन विच्छन योगतलपा समुथ्धितो हौँ वीरियं हिरन्मयं देभो मायया विसरज़त्स्तृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृतृत तब योग निद्रा में जो था, उस योग निद्रा से स्वमुतित्य तहा आउट गए अन्ने अपनी माया से जोए उतने, आपने अंदर एक के बहुत्वगी इच्छा कर वैठा, तब क्या क्या पैदा हुआ? वीरियम, हिरन्मयं वीरियम, ये हिरन में ब्रह्मांद पैदा हो वीरियम, ये हिरन में ब्रह्मांद प्रगाश भोडम, वीरियम, गर्वरूपम, देह, जिसे सबकुछ धारन किया हुआ है, वो देह को पैदा है, समस्टी और वेष्टी दोना लेते जाए, कैसा काय हुआ हुआ हो? मयया, वे सर्जत्रदा, मप्री मया से तीन भागों के वे स्वाधि भूतम इद प्रभव, अधाएकं पहुर्षं वीरियम, तरदा पिद्यत दच्रणुं। इसरे सलों, वह एक जो था, एकं पहुर्षं वीरियम, भी अनेक नहीं है, वह वाईराजपुरुष भी एक ही था, वह एक वाईराजपुरुष नहीं अपने अंदर द तेन भाग बाट दिया, एक तो एक दम भावतिक कर दिया, जड़ात्रो, कारिय, तुस्वम क्या करते, कार्या कार्या, और दूसरा, नजढ नचेतन, बीच मा, खेशडी वाला करण, तुस्वम क्या करते, करण समुधाय है, और तीसरा गोटी में डाला, जो चेतने विल, जु यह तीन भागों में हर्चेस को भाजन गर्गे सुन चालन कर ला है, उनी को सुनो, प्रक्त्यक के अंदर कैसा कैसा है, अंतर शरीर आगाशात, पुरुशस्या विचेष्टत हा, ओजा सहो बलं जज्जे, पथप्णानो महानसुरू, अंतर शरीर आगाशात, पुरुशस्य पुरुशस्या विचेष्टत हा, पुरुशस्या विचेष्टत हा, पुरुशस्या करने से, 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 पुर वे ओजह सहो ब़लंव तथ महान पड़ाण पसवो आकास से करिया शक्ती के दौरा उसने क्या किया पुरिस्की विचेश्च अबनि पुरिश्क कीकिर दिवाद है ज्ञान शक्ती से परीस्तिमाल हो इन ज्ञान शक्ती के अगर पशाद करी crin कि ज्ृ एसन्पन है वो. और अश घ्जान शक्ति रिश्ट मन्य स्सवाल करें तभ सिर्ष उत्पन ही विए ग्र्यान शक्ति किछा होगा? आपके भास घ्जान شक्ति है? पकोड़ी कैसे बनाई जाती है? पैठेर भू ग्र्यान है- पकोड़ी कहोगा और क्या होगा.? जब तबक्रियाष शिक्ति पे इस्तिमाल करोंगे नहीं, हात पर चले गानी छुळा अहला जला ग कर आणिका New इस दर से यहां बर में इस त्रिष्टी को पूरा क्यान लेकर करें गया, वो क्रिया शक्ति को इसे पुरुशत से विचेशता, वही पुरुशत नहीं यहां, वैराज पुरुशत, ब्रह्मा, जविराट का विमानी, अंदर यहां, सुधरा आत्मा, इश्वर जिसको कहा जाता है, उसने क्या किया है, उसकी क्रिया शक्ति है? वैसे त्युल वहान, जशी जव रेष्ट कह पूरुशत, इनदरियों की शक्ति यहें, पॉर मन की शक्ति, और बलम देह की इन तीन शक्तियों को उसने स्थाप्रा करना, तब लेले शक्तिया करेंगी क्या काम, इसलिए जगात्मकी तो है, बिना प्रान का क्या होगा, इसलिए उसने सोचा, अरे भाई ये तु यूं ही पड़े रह गए, पैदा करके कोई फाइदा नहीं हुआ, तो उसने तब उसके आत्मकात, सुक्षमात करते हैं, रुपात प्राणा अने सूत्रात्मा, जिसको सूत्रात्मा करते हैं, उसके प्राणा है, और सूत्रात्मा करते हैं, उसके प्राणा है, और सूत्रात्मा करते हैं, मानसु, मुख्य प्राण को उत्वन करते हैं, अब उस मुख्य प्राण क् कारण से आप इंद्रिशक्ति, मनःशक्ति और जो दैवशक्ति हैं, वो तीनों काली करमे करते हैं. अनुप्राणंति यंप्राणा, प्राणंतं सर्वजंद जो, अपानंतं अपानंती, नरदेवं मिवानुगा, जे जर राजा का अनुसरन करते हैं न, उसके नवकर, चाकर, मंत्री, संत्री सथ, ठीक उसी प्रकार से, इस मुख्य प्राण का ही अनुसरन, निरंदर, ये सारी इंदरियां, सारी शक्तियां काम कर रही है, यम प्राणा, अनुप्राणंति, प्राणा मने ये सारी इंदरियां, यम अनुप्राण, इंदरियानी, जिस उस मुख्य प्राण की चेश्टा करने पर, वे भी सुचेश्टित हो जाते हैं, चेश्टा में कुर्वनति, प्राण अपने अपनी चेष्टांए करनी लगती है, अपानंतम, और वही महाप्राण, जब मुख्य प्राण जो है, क्या करेगा, अपानंदम, चेष्टाम्तिजंदम, चेष्टां को त्याग कर रहा है, तो सब अपानंदी, सभी अपरापरा चेष्टा करना, छोड़ दे, बंद कर प्राणे नक्ष्य पताक्षुत्रदंतरा जाय दे प्रवह ते पास तो जक्ष तस्च प्रामुकम निरबित्यत। यह सब श्रीर हुद्र सबत रहुतिए सब अफ़रेलरा के दे लियुद्र नहीं है। सब के सब काम करना चालो कर दिये, प्राने नक्षे पता, प्रान के दवारा थोड़ा चलायमान हो जाने मारत तरसे, चाला ही आदा, निमिते न, उसी निमिते क्या हुआ, छुट, बने भूख, तृट, प्यास, ऐसा गो प्रभुह, प्राने नक्षे पता, ऐसे अरते हुआ, प्रभू के द्वार हो इसी विरहार पुरुष ने, जब अपने अंदर मुख्य प्राण का जएक्षेपन किया, मन उसके विचलन लाया, तो क्या हुआ, सभी के अंदर शुत्रडात्यादी जायते, सारे के सारे उत्पन हो गए, अंतरा से अंतातर किया है, शुत्रड अंतरा मन इसके बीच में इसी शरीर के भीतर, भूक और प्यास उत्मन हो गएग अब भी पासदो चर्ष जच वो पिना चाता है, खाना चाता है, कैसे पी अगा खाएगा, इसके ये पोड़ना पड़ा, मुखको फोड़ दिया गए, ये रहे रहें, तो है जए अधा अंतरा अंतर पुरवam suram prathima साथ से पहला काम उसने क्या कीया मुकर निरफियता मुकर बेदन क्या मुकर बेदन करेंगा तो क्याप़ मेठा रसम अंदर्वी पी चाहिए। उसके इंदर्वी इसनें जामी जाएं क्या क्या डाल रहा है सबसे पहले इस मुखे भीतर में तालू को निर्मीदन किया जिवा और जिवा में जिवा तत्र पचायते तब मैं तालू और तालू से क्या ले हो गया झालू तालू झाल झाल